नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, shikshak diary से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूँ। स्कूलों में नई shikshak diary पहुँच गई है, आपको भी मिल गई होगी, वरना आपको एक दो दिन में आपको मिल जाएगी। इससे पहले हम दूसरी shikshak diary बना रहे थे, लेकिन अब जो डायरी आ रही है उसका प्रारूप कुछ अलग है। मुझे कई शिक्षक साथियों के मैसेज आ रहे थे कि नई shikshak diary को किस तरह से भरना है, उसके संबंध में एक वीडियो बनाइए। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि हम shikshak diary को किस तरह से भरेंगे। पूरी डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इस तरह की shikshak diary आपकी आई है। ये मेरी shikshak diary है, मैंने इस पर अपना नाम भी लिख दिया है। आप यहाँ पर अपना ऊपर नाम लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ कई शिक्षक हैं तो डायरी आपस में घुल मिल जाती हैं, तो पता नहीं चल पाता कौन सी डायरी किसकी है। तो इसमें सबसे ऊपर हमने अपना नाम लिख दिया है। आप इस पर अपना नाम लिख दीजिए। इस तरह की shikshak diary आपके सामने आएगी। जैसे ही आप shikshak diary को खोलेंगे तो जो फ्रंट पेज है उसके बैक में आपके सामने आएगी सारणीवार समय सारणी शिक्षकवार। इस बार आपको जो समय सारणी लिखनी है, आपको केवल अपने घंटे इसमें लिखने हैं। अगर आप एक दो तीन चार पाँच को पढ़ा रहे हैं तो आप अपनी क्लास में किस क्लास में किस घंटे को पढ़ा रहे हैं, और अगर आप एक ही क्लास को पढ़ा रहे हैं तो पहले घंटे में आपने क्या पढ़ाया, दूसरे घंटे में क्या पढ़ाया, ये सब आप इसमें लिख सकते हैं। तो देखिए, ये समय सारणी है। देखिए, जैसे मैंने ये समय सारणी बनाई है, क्योंकि कक्षा सात में मैं पहला पीरियड लेता हूँ विज्ञान का, तो मैंने सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शुक्र तक मैंने पीरियड लिख दिए हैं। शनिवार को खेल का दिन होता है, योग होता है, तो मैंने योग लिख दिया है कक्षा छः सात आठ का और खेलकूद छः सात आठ का। तो इसी तरह से पहले पीरियड में मैंने ये लिख दिया, दूसरे में विज्ञान कक्षा आठ का है, उसके बाद तीसरे पीरियड में कक्षा छः का विज्ञान है, उसके बाद फोर्थ पीरियड में खेल और स्वास्थ्य कक्षा सात को मैं सोमवार मंगल को पढ़ाता हूँ, बुधवार को ये पढ़ाता हूँ। तो अपने अनुसार जैसा भी जो भी आप पढ़ाते हैं तो आप आठ के आठ घंटे लिख दीजिए। इसमें मैंने आपका एट्थ घंटा भी नहीं लिखा है। एट्थ घंटे में क्योंकि पहाड़े की बोले जाते हैं, इस तरह की गतिविधि होती है, वो आप लिख देंगे। तो इसे अपने अनुसार आप इसको भर लीजिए। पहला पेज है शिक्षा में सारणी का, जो आपको शिक्षक वार भरना है, क्योंकि आपको अपनी डायरी है तो आपको केवल अपने घंटे लिखने हैं, दूसरों से आपको कोई मतलब इसमें नहीं है। तो आप इसको इस तरह से भर लीजिए। सबसे पहला पेज आपका यही होगा। अच्छा देखिए, इसमें लिखा हुआ है, प्रत्येक शिक्षक विद्यालय के लिए बनाई गई समय सारणी के आधार पर केवल स्वयं के द्वारा पढ़ाए गए आने वाले विषय को संबंधित कालांशों में अंकित करें। किसी विशेष जिम्मेदारी या दायित्व को भी विशेष कॉलम में अंकित करें, जैसे पुस्तकालय, खेल, स्काउटिंग, ये आपको कोई कार्य दिया गया है उसको भी आप अंकित कर लीजिए। उसके बाद आपका पहला पेज है शिक्षण की योजना न बनाना, शिक्षण न करने की योजना।
बनाने जैसा है। देखिए shikshak diary है, इसमें आप अपना नाम लिखिए। मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा, सहायक अध्यापक, विद्यालय का नाम, यू डाइस कोड, ये आप अपना भर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है आपका अध्यापक का संक्षिप्त परिचय। इसमें सबसे पहले आपको अपना फोटो लगाना है, शिक्षक का नाम, मानव क्षमता कोड आपको लगाना है, स्थायी पता जो आपका है, दूरभाष, मोबाइल नंबर, उच्चतम शिक्षा और विषय विषय, व्यावसायिक शिक्षा, आप इसमें प्रशिक्षण लिख दीजिए। कुल शिक्षण अनुभव कितने साल का आपका अनुभव है, प्रथम नियुक्ति की तिथि क्या थी, वर्तमान विद्यालय में पदस्थापन की तिथि क्या है, विद्यालय का नाम, ब्लॉक, जनपद, ये ब्लड ग्रुप, रुचि, हॉबी, आकस्मिक स्थिति हेतु कोई संपर्क, इसमें आकस्मिक स्थिति अगर कोई होती है तो वो भी आप अपने घर का मोबाइल नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं, तो इसे लिख लीजिए आप। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे जैसे ही आएंगे तो देखिए नेक्स्ट पेज में आपको प्रशिक्षण जो आपके चल रहे हैं, जो भी आप प्रशिक्षण कर रहे हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, उसकी डिटेल इसमें लिखनी है। देखिए जैसे जो कक्षा एक से पाँच तक के उनका एफ एल एन प्रशिक्षण है, तो एफ एल एन परीक्षण कब से कब तक हुआ उसमें लिख दीजिए, कुल कितने दिवस का हुआ, बी आर सी पर हुआ, डाइट पर हुआ या एन सी आर टी पर हुआ, सीमेट पर हुआ, कहाँ पर हुआ, और उसका प्रारूप क्या था, ऑनलाइन था या ऑफलाइन था। तो देखिए मैंने एफ एल एन का तो नहीं किया, लेकिन विज्ञान किट का परीक्षण प्रशिक्षण है मेरा सत्रह दस दो हज़ार तेईस से उन्नीस दस दो हज़ार तेईस तक मैंने यहाँ पे लिख दिया। तीन दिवस का है, डाइट में होगा और ऑफलाइन मोड में होगा। तो इसमें जितने भी आप प्रशिक्षण लिखेंगे यहाँ लिख दीजिए, क्योंकि इससे आपको फ़ायदा होगा। जब आपको कोई फॉर्म भरना होता है तो इस डायरी में देख के आप प्रशिक्षण आपके लिख सकते हैं। तो इस पेज पर इसको आप पूरा कर लीजिए जितने भी आपने प्रशिक्षण अब तक किए हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है, देखिए ये है आपका सप्ताहवार, आपको हर महीने ये आपको भरना है। एक महीने का आपका एक पेज है, क्योंकि एक महीने में ज़्यादातर चार ही सप्ताह होते हैं। तो अब आपका अक्टूबर भर रहा चल रहा है, तो अक्टूबर की आपको डिटेल इसमें लिखनी है, अक्टूबर का प्रथम सप्ताह और अक्टूबर का द्वितीय सप्ताह। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आप इसको किसके आधार पर लिखेंगे। देखिए आप जो भी विषय पढ़ाते हैं, विज्ञान पढ़ाते हैं, गणित पढ़ाते हैं, संस्कृत पढ़ाते हैं, तो उसके लिए आपको अपनी बुक खोलनी होगी। देखिए मैं एक बुक का पेज भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए मासिक विभाजन, हर बुक में ये मासिक विभाजन दिया गया है, तो आप इसमें वही लिखें जो इसमें मासिक विभाजन दिए हैं। भले ही आपका पाठ कोई चल रहा हो, आप उसको छोड़कर उसी पाठ पे पहुंच जाइए जो पाठ आपका अक्टूबर में होना है, क्योंकि इसमें लक्ष्य दिया गया है, जैसे अक्टूबर है तो अक्टूबर में देखिए भोजन, स्वास्थ्य एवं रोग, ध्वनि, पुनरावर्ती और अर्धवार्षिक परीक्षा। तो देखिए आपके चार चीज़ इसमें दी गई हैं, तो आप इसको डिसाइड कर लीजिए। वैसे तो अर्धवार्षिक परीक्षा होगी तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप पहले सप्ताह में भोजन, स्वास्थ्य और रोग ले लीजिए, दूसरे सप्ताह में आप ध्वनि ले लीजिए, और अगर आपका भोजन, स्वास्थ्य और रोग पूरा नहीं होता एक सप्ताह में तो इसके लिए दो सप्ताह दे दीजिए, पुनरावर्ती के लिए आप चौथा सप्ताह दे दीजिए या अर्धवार्षिक के लिए। तो इस तरह से चार सप्ताह में आपको अक्टूबर का सारा जितना भी आपको दिया गया है वो आपको डिवाइड करना है। इस हर बुक्स में आपको ये दिया गया है, इसी के अनुसार आपको इसमें लिखना है। तो देखिए मैंने इसमें लिखा है, ये कक्षा सात का है, देखिए कक्षा, देखिए ये सात का है, पहले सप्ताह में मैंने लिया भोजन स्वास्थ्य एवं रोग, इस तरह से विज्ञान में। और इसमें देखिए पहला है विषय, कक्षा, सप्ताह संख्या एक लिख दी, दो लिख दी, उसके बाद तीन और चार यहाँ पे आ जाएगा अक्टूबर में। क्योंकि और आप इस हिसाब से डिवाइड कीजिए, जैसे आपका नवंबर चल रहा है, अक्टूबर चल रहा है, इन महीनों में छुट्टी ज़्यादा होती है तो आप पहले सप्ताह में ज़्यादा काम करा लीजिए, दूसरे में ज़्यादा काम कर लीजिए। ये नहीं है कि आपको चौथे सप्ताह तक वेट करना पड़े, क्योंकि तीसरे चौथे सप्ताह में बहुत ज़्यादा छुट्टी होंगी, तो इसलिए आपको पूरा करना है इस महीने में किसी भी हिसाब से। तो कक्ष कक्षा लिख दीजिए, कौन कौन सी क्लास आप पढ़ाते हैं, विषय लिख दीजिए, चयनित पाठ संख्या लिख दीजिए और अनुमानित कालांश में आप छः लिख दीजिए, क्योंकि सातवां दिन हम छः ही दिन होते हैं, सातवां दिन तो संडे होता तो छः से ज़्यादा नहीं लिख सकते, आप पाँच भी लिख सकते हैं, चार भी लिख सकते हैं, लेकिन छः से ज़्यादा आपको नहीं लिखना। अच्छा, शिक्षक के हस्ताक्षर करेंगे और प्रधान अध्यापक के हस्ताक्षर, तो ये आपका दूसरा पेज हो गया। इस तरह से आपको ये करना है। अब बात करते हैं, ये वार्षिक विभाजन आपका हो गया। उसके बाद बात करते हैं शिक्षण की दैनिक कार्य योजना। दैनिक में आपको देखिए, आपको पेज दिए गए हैं। पहले जो शिक्षण योजना थी उसमें आपको कॉलम दिए गए थे कि आपको क्या किया, उसमें आप पूरी डिटेल लिख देते थे, आपको शिक्षण योजना अलग से नहीं बनानी पड़ती थी। लेकिन इस बार आपको शिक्षण योजना अलग बनानी पड़ेगी और इसमें दैनिक में उसके बारे में शॉर्ट में आपको लिखना होगा। देखिए मैंने एक लिखा है, इसमें एक पेज है ये एक दिन का, अक्टूबर सप्ताह संख्या दो, और ये दिनांक बारह दस दो हज़ार तेईस को मैंने जो पढ़ाया वो मैंने इसमें लिखा। देखिए कक्षा एक में कक्षा एवं विषय, तो यहाँ पर आप कक्षा लिखेंगे और विषय लिखेंगे। उसके बाद प्रकरण या लर्निंग आउटकम, या तो आप प्रकरण लिख दीजिए या लर्निंग आउटकम। प्रकरण का मतलब है हमारा, जैसे हमने एक पार्ट है हमारा इकाई फोर्टीन ध्वनि, तो इसमें अलग-अलग टॉपिक दिए गए हैं। पहले ध्वनि के बारे में समझाया गया है, अगला टॉपिक है ध्वनि के प्रकार, उसके बाद अगला टॉपिक है कि भाई ध्वनि का संचरण किस तरह से होता है, कौन-कौन से माध्यम में होता है। तो आप एक छोटा सा टॉपिक लीजिए, ज़्यादा चक्कर में मत पड़िए। जैसे मैंने ध्वनि और इसमें प्रकरण में लिखा मैंने ध्वनि के प्रकार, या तो आप लर्निंग आउटकम लिख दीजिए। अगर आपको इसका लर्निंग आउटकम लिखता है तो आप इसे लिख दीजिए बच्चे लर्निंग आउटकम में बच्चे ध्वनि के प्रकार के बारे में जानते हैं। तो मैंने केवल प्रकरण लिखा। उसके बाद इधर आते हैं शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में। तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सब सबसे पहले आप शिक्षण विधि लिख दीजिए। आपकी डायरी के लास्ट के पेज पे 18 शिक्षण विधि दी गई हैं। उन शिक्षण विधि में से जो आपको सही लगती हो, जो आप यूज़ कर रहे हैं, वो लिख दीजिए। जैसे शिक्षण विधि प्रश्न पूछना, ये विधि तो आप ज़्यादातर यूज ही करते हैं, तो आप इस विधि को लिख सकते हैं प्रश्न पूछना। तो इसमें प्रश्न पूछने में आपने क्या क्या किया, बहुत शॉर्ट में आपको लिखना है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, क्योंकि एक पेज है, पूरे दिन का एक पेज है। इसकी शिक्षण विधि आपकी अलग होगी।
शिक्षण योजना इसकी आपकी अलग होगी, उसके लिए आप अलग बना लीजिए शिक्षण योजना। और इसमें शॉर्ट में लिखना है, बच्चों को अलग अलग प्रकार की ध्वनि के बारे में बताया या बताना, अपश्रव्य पराश्रव्य श्रव्य ध्वनि के बारे में बताया। तो ये आपका शॉर्ट में लिख दिया हमने, क्योंकि इतना ही आ पाएगा। उसके बाद आठवां, आठवीं क्लास में हम पहुंचते हैं विज्ञान में। वहाँ पर बारहवीं चैप्टर चल रहा है, इकाई बारह, प्रकाश एवं प्रकाश यंत्र। ये अक्टूबर के चैप्टर आपको लेके चलने हैं। और प्रकरण है लेंस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो इसमें आपने शिक्षण विधि कौन सी यूज़ की आपने, क्योंकि हमारे पास विज्ञान किट दी गई है तो उसमें लेंस भी दिए गए हैं, उत्तल लेंस, अवतल लेंस, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण। आप उनको निकाल लीजिए और उनको निकाल के बच्चों को आप दिखाइए कि लेंस किस तरह के होते हैं। तो इसमें आप शिक्षण विधि क्या आ जाएगी, क्योंकि आपकी शिक्षण अधिगम सामग्री है, तो इसमें शिक्षण विधि आपकी आ जाएगी शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग, क्योंकि आप कुछ दिखा रहे हैं बच्चों को। अगर मान लिया परिवेश संसाधनों का उपयोग कर रहे हैं तो शिक्षण विधि आ जाएगी परिवेश संसाधनों का उपयोग। पीछे 18 शिक्षण विधि आपको दी गई है, लास्ट के पेज पर आप देखेंगे खोलकर वो दी गई हैं। तो इसमें शिक्षण विधि लिख दी और उसमें क्या क्या बताया हमने, लेंस से संबंधित शब्दावली समझाई, क्या क्या लेंस से होता है, क्या आपका प्रकाशिक केंद्र होता है, ये सब चीज़, क्योंकि पेज छोटा है तो इतना ही लिखा जाएगा। उसके बाद छठी क्लास में आ गए हम विज्ञान में, इकाई दस स्वास्थ्य और स्वच्छता, प्रकरण आपका आ गया व्यक्तिगत स्वच्छता, स्वच्छता के प्रकार बताना, व्यक्तिगत स्वच्छता का अर्थ बताना, व्यक्तिगत स्वच्छता के अंतर्गत आने वाले क्रियाकलाप बताना, ये हमने लिख दिया। इसमें शिक्षण विधि में लिखना भूल गया, आप शिक्षण विधि लिख सकते हैं, प्रश्न पूछना तो शिक्षण विधि भी लिख दीजिए। उसके बाद सेवन्थ एट्थ में पुरुष हमने बच्चों को बताए, संस्कृत व्याकरण में एक साथ बताई तो मैंने एक साथ लिख दिया। बच्चों को पुनः लकार के बारे में पढ़ाया, बच्चों को पुरुष के बारे में बताया, पुरुष के वाक्य के प्रयोग बताए। उसके बाद कक्षा छः में संस्कृत दसम पाठ पहेली का प्रकरण प्रथम द्वितीय व तृतीय श्लोक। मान लीजिए आपका एक पाठ है, मान लीजिए आप हिंदी पढ़ा रहे हैं या कोई पढ़ा रहे हैं, तो आप हो सकता है पूरा पाठ एक साथ ना पढ़ाएं, एक गद्यांश पढ़ा दें, दो गद्यांश पढ़ा दें। जैसे इसमें तीन छः श्लोक थे, पहेलिका में शायद पांच थे, तो पहले दिन मैंने तीन श्लोक पढ़ाए, तो मैंने इसमें पहले दिन में प्रकरण में लिख दिया प्रथम द्वितीय व तृतीय श्लोक। दूसरे दिन में लिख दूंगा चतुर्थ और पंचम श्लोक। उसके बाद तीनों श्लोक पढ़ाए, तीनों पहेलियों के अर्थ समझाए, तो ये हमारा हो गया। तो उसमें नीचे जाते हैं, शिक्षक का स्वयं आकलन, शिक्षण पूर्ण होने के बाद स्वयं के आकलन के आधार पर अंकित कीजिए। तो इसमें हम लिखते हैं क्रियान्वयन सफल रहा। इसमें मुझे ये कॉलम थोड़ा गलत लगा, क्योंकि स्वयं आकलन किसी कक्षा में कुछ आकलन होता है, किसी कक्षा में कुछ आकलन होता है, तो उसमें पूरी डिटेल फिर लिखनी पड़ेगी। तो मैंने तो इसमें सीधा यही लिख दिया क्रियान्वयन सफल रहा। वैसे आप हर क्लास का आकलन लिखें तो ज़्यादा बेटर है। और इसमें सबसे नीचे लिख रहा है अवकाश की तिथि। जैसे मान लीजिए आपने शनिवार के दिन ये कराया, अब उसके बाद आ गया संडे, देखिए इसमें चार छुट्टी से ज़्यादा, चार छुट्टी से ज़्यादा तो कभी नहीं होती। मान लीजिए संडे आ गया और सोमवार की छुट्टी है, फिर मंगल की छुट्टी है, तो आप इसमें संडे की डेट लिख दीजिए, सोमवार की लिख दीजिए, मंगल की लिख दीजिए, और अगर छुट्टी नहीं है तो इसे खाली छोड़ दीजिए। तो इसे तब लिखना है क्योंकि पूरे पेज का नुकसान नहीं करना हमें। अवकाश के दिनों को अंकित करने होते पूरे पृष्ठ का प्रयोग न करके यहाँ अंकित आप कर देंगे। तो ये आपका पहला पेज है। उसके बाद सबसे लास्ट में भी इसमें पेज दिया गया है। अच्छा, इसमें आपको शिक्षण विधि कैसे बनानी है, देखो आपको शिक्षण विधि के बारे में पता है, आपको पाठ योजना नहीं बनानी, शिक्षण योजना बनानी है, यानी कि एक एक टॉपिक को लेकर उसकी शिक्षण योजना बनानी है, उसकी प्रारूप किस तरह से होगा वो सब आपकी डायरी में दिया गया है, उसको आप उससे देख लीजिए। वो मैंने इसका फोटो नहीं खींचा है। और इस डायरी के सबसे लास्ट में देखिए दिया गया है diet mentor S R G A R P के उपयोग के लिए। जैसे डाइट मेंटर आपके यहाँ आते हैं उनके लिए दिया गया है, हालांकि कोई भी इसको नहीं भरता, मैंने देखा नहीं है, लेकिन आप इसको तैयार रखिए। जैसे आकलन करेंगे वे नाम लिखेंगे, पद लिखेंगे, दिनांक लिखेंगे, नाम पद दिनांक लिख देंगे। और जैसे कार्यपुस्तिका उपयोग, कार्यपुस्तिका अभ्यास पुस्तिका जांच, कार्यपुस्तिका इसमें उपलब्धि कितने अंक दिए, तालिका कक्षा एक दो में हिंदी और गणित की विज्ञान किट के प्रयोग की स्थिति कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, इसमें तीन नंबर मिलेंगे। क्रियालय पुस्तकालय की स्थिति, दीक्षा ऐप, निपुण ऐप, रीड अलोंग से आपके पास से अभी तक विशेष उपलब्धि, शैक्षिक प्रगति, ये सब सुझाव उसमें भी करके जाएंगे। ये लास्ट का पेज है। तो मैंने कोशिश की है कि किस तरह से आपको डायरी भरनी है। अगर आपने किसी ने डायरी भरी हो तो मुझे उसका फ़ोटो भेजें, मैं उसको अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूंगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक साथियों का फ़ायदा हो सके। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।